जय हिंद दोस्तों, मैं कपिल सैनी। आज हम लोग Uttarakhand PCS का जो सिलेबस है वो देखेंगे। ये सिलेबस लेटेस्ट नहीं है, ये सिलेबस वो है जो अभी तक चलता आया है और लगभग पिछले दो तीन जो पीसीएस के एग्ज़ाम हुए हैं वो ही एक तरीके से चला आ रहा है, उसमें कोई लगभग चेंज नज़र नहीं आया है। तो मैं आप लोगों के लिए वही लेकर के आया हूँ। वीडियो आज थोड़ी सी लंबी होगी। देखो, ये चीज़ मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि हमारे यहाँ पर उत्तराखंड के अंदर ये तीन फेज़ में एग्ज़ाम होते हैं। प्रारंभिक परीक्षा जो प्री एग्ज़ाम है, जिसमें दो क्वेश्चन पेपर हमारे सामने होते हैं, एक जी एस वन और दूसरा जनरल एप्टीट्यूड टेस्ट। इसमें दोनों डेढ़ सौ डेढ़ सौ नंबर के होते हैं, लेकिन जो सेकंड वाला पेपर होता है ये एक तरीके से क्वालिफाइंग नेचर का होता है, जिसमें आपको कम से कम तैंतीस या मिनिमम तैंतीस परसेंट मार्क्स लाने होते हैं। Then फिर दूसरा था मेंस। मेंस में मैंने आपको बताया था, ये पहले मैं बता चुका हूँ कि पंद्रह सौ नंबर के क्वेश्चन आते हैं, ये पेपर आता है, सात क्वेश्चन है। Then उसके बाद इंटरव्यू। मैं आप लोगों को सिलेबस के बारे में आया था तो मैं सिर्फ सिलेबस के बारे में जिक्र करते हैं। देखो, जब हम लोग प्री एग्जाम के बारे में बात करते हैं तो प्री एग्जाम का जो सिलेबस है, जिसमें आपको दो घंटे का पेपर मिलता है, उसमें क्या क्या आता है वो एक दो तीन करके समझते हैं। देखो, सबसे पहला पोर्शन आता है जिसमें हम लोग की इंडियन इंडियन हिस्ट्री, कल्चर और स्पेशल से मेंशन किया है हमारा नेशनल मूवमेंट, राष्ट्रीय आंदोलन। इन अगर मैं तीनों पोर्शन को एक पैमाने में उठा करके देखूं तो जो नेशनल मूवमेंट वाला पोर्शन है ये सबसे इम्पोर्टेंट है, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इससे भी इससे आते हैं। बट फिर भी हमारे कमीशन ने सब चीज़ खोल करके हमको बताई है भाई आपको पढ़ना क्या क्या है। जिसमें हम लोग जब एंशिएंट टाइम का काल देखते हैं, पुराने टाइम वाला, उसमें हड़प्पा वाला टॉपिक, वैदिक पीरियड जो है, वैदिक सभ्यता, संगम एज, संगम युग, महाजनपद, मगध का उत्कर्ष, जैसे हम लोग एक नाम सुनते हैं ना मौर्य साम्राज्य वगैरह, वो सब हम लोग इसी का ही एक पार्ट जा करके देखते हैं। मगध वाले के पोर्शन के अंदर बहुत सारे नागवंश है, शिशु नागवंश वगैरह, बहुत सारे वंश आते हैं। तब जा करके हम इस पूरे मगध को एक बड़ी डायनेस्टी में जा करके पढ़ते हैं, ठीक है। फिर इसमें धार्मिक आंदोलन में हम लोग जैनिज्म एंड बुद्धिज्म के बारे में स्पेशल से पढ़ते हैं, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इन दोनों से आते हैं। वैसे पढ़ते हम भागवत शैव मत भी हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा फोकस हम लोग का रहता है जैन और बुद्धिज्म के ऊपर।
पारसी यूनानी संपर्क जो हमारे देश के अंदर स्टार्टिंग में विदेशी विदेशी जो लोग थे वो आए थे, उनसे हम लोग संपर्क साथ मतलब देखते हैं कि भाई किस तरीके से रिलेशन रहा है। इसके अंदर भी हम लोग कल्चर वाला पार्ट ज़्यादा देखते हैं, है ना, कि भाई कॉइन से सिक्के कैसे आए या फिर हम लोगों ने कोई कला सीख ली है उधर से, वो चीज़ हम लोग देखते हैं। और बाकी इनसे रिलेटेड जो फैक्ट्स बनते हैं वो उठा करके देखते हैं। जो इम्पोर्टेंट जो डायनेस्टीज हम लोग को पढ़नी होती है, जिसमें एक है मौर्य डायनेस्टी, जिसमें हम लोग को चंद्रगुप्त मौर्य, अशोक और उनके धम्म स्पेशल से पढ़ने होते हैं। हम लोगों ने देखो इसके अंदर बिंबिसार हुआ या फिर और भी लोग हैं, उनके बारे में ज़्यादा जिक्र नहीं दिया है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मतलब जो फोकस पॉइंट रहते हैं वो चंद्रगुप्त मौर्य एंड अशोक रहते हैं, जो सबसे पहले वाले हैं और जो थर्ड नंबर वाले हैं उनके बारे में। अशोक के बारे में स्पेशल से बताया गया है कि भाई उनका जो धम्म है, जो उन्होंने मतलब अपनी जो राजनीति चलाई थी, राजनीति के साथ साथ जो उन्होंने बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार किया था उसके धर्म के बारे में, प्लस मौर्य टाइम के अंदर जो उनका एडमिनिस्ट्रेशन या प्रशासन रहा है, जो उनकी इकॉनमी रही है, जो उनकी सोसाइटी समाज और जो उनका आर्ट वाला पोर्शन रहा है, कल्चर वाला पोर्शन रहा है, वो स्पेशल से मेंशन किया है कि भाई आपको ये इनके ऊपर थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान देना है। और जब हम लोग मेंस का सिलेबस देखेंगे तो मेंस के सिलेबस में भी कुछ ना कुछ यही चीज़ें मिलती है, बस वहाँ पर डिस्क्राइब कर दिया जाता है। Then इसके साथ साथ हम लोग को कुषाण जो डायनेस्टी है और उनसे रिलेटेड जो पहलू है वो भी देखने होते हैं। ये दोनों ना पैरेलल चलते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोग देखते हैं गुप्ताज डायनेस्टी, उसमें उनकी फाउंडेशन स्थापना कैसे हुई या फिर वो किस तरीके से मतलब एक तरीके से बढ़िया तरीके से यूनाइट हुए या फिर उन्होंने अपने आप को स्टैब्लिश किया और किस तरीके से उनका पतन हुआ, किस तरीके से वो खत्म हो गए थे आगे जा करके। तो इसके अंदर हम लोग को कुछ जो सॉरी गुप्ताज ड्यूरेशन के जो रूलर आते हैं उनमें जैसे चंद्रगुप्त फर्स्ट, ये चंद्रगुप्त मौर्य अलग हैं, ये चंद्रगुप्त अलग हैं। फिर समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त सेकंड, स्कंदगुप्त, ये सब चीज़ हम लोग को ज़्यादातर देखना है। वैसे इसके अंदर नॉर्मली जो पढ़े जाते हैं वो सात लोग पढ़े जाते हैं, बट आपके सिलेबस में जो मूल जो है मेजर फेक फोकस पोर्शन है वो चार लोगों के ऊपर है। फिर इस गुप्त एज के अंदर ही हम लोग को उनका एडमिनिस्ट्रेशन देखना है, किस तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन चलता था, उनका कल्चर किस तरीके से रहा था, सोसाइटी कैसी रही थी, उनकी इकोनॉमी कैसी रही थी, उनका लिटरेचर आर्ट, आर्ट वाला पोर्शन कैसा था, और बाकी जो इनसे रिलेटेड फैक्ट्स होते हैं वो हम लोग को देखने होते हैं। फिर हम लोगों को गुप्ताज टाइम ड्यूरेशन के बाद पोस्ट गुप्ता ईयर ईरा के अंदर देखने होता है कुछ छोटी छोटी सी डायनेस्टीज जो नदर्न इंडिया वाले पार्ट में या उत्तर भारत वाले पार्ट के अंदर बहुत तेजी के साथ पली बड़ी थी। जैसे उसमें एक हर्षवर्धन का काल देखते हैं हम लोग, जो लगभग छह सौ सात के आसपास से हम लोग उठा करके देखते हैं। फिर पाल वंश, प्रतिहार, राष्ट्रकूट, चोल, पल्लव, चंदेल, परमार, चौहान, ये अलग अलग डायनेस्टी सिर्फ नदर्न इंडिया वाले पोर्शन के अंदर हम लोग देखते हैं। इसमें कुछ एक दो ऐसे भी हैं जो मिडिल इंडिया वाले पोर्शन के अंदर उठा करके देख लिए जाते हैं, है ना। और कुछ छोटे छोटे से हैं जैसे चोर, चेल, पांड्या हम लोग बात करेंगे, वो शायद इसके अंदर नहीं है, बट हम लोग को पढ़ने वो भी होते हैं, वहां से भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो ये वाला पोर्शन इनसे रिलेटेड, इनका समाज या सोसाइटी कैसी रही थी, इनकी इकोनॉमी किस प्रकार की जो है चला करती थी, और यहाँ पर इनका कल्चरली डेवलपमेंट किस तरीके से हुआ था, सांस्कृतिक विकास किस तरीके से हुआ, और इनसे रिलेटेड जो फैक्ट्स रहे हैं वो हम लोग को देखना है। स्पेशल से साढ़े छः सौ से और लगभग बारह सौ तक का ये इतिहास। Then उसके बाद भारत के अंदर हम मिडिल इंडिया वाला पोर्शन या फिर मध्यकाल भारत के इतिहास वाले पोर्शन के अंदर आ जाते हैं, जिसमें हम भारत में इस्लाम के आगमन का एक स्पेशल से टॉपिक पढ़ते हैं, जिसमें हम स्लेव डायनेस्टी, गुलाम वंश वगैरह, और आगे Khilji dynasty, Tughlaq dynasty, Lodi dynasty, है ना, फिर उसके बाद मुगल, ये हम लोग इकट्ठे पांच छह डायनेस्टी उठा करके देखते हैं। सैयद डायनेस्टी भी उसी के अंदर है, यहाँ नहीं मिलेगा लेकिन पढ़ना फिर भी होता है, आ ही जाता है क्वेश्चन। तो इसमें हम लोग को इल्तुतमिश, बलबन दो दे रखे हैं, लेकिन इसमें रजिया को भी पढ़ना होगा, है ना। जो इल्तुतमिश है, इल्तुतमिश के बाद छोटा सा एक पोर्शन उसके लड़के का भी देखना होगा, सात आठ महीने का। फिर उसके बाद अलाउद्दीन खिलजी है, लेकिन हम लोग को फिरोज शाह खिलजी भी देखना होता है। मतलब इसमें सिर्फ मोटी मोटी सी बातें बता रखी है, पोर्शन हम लोगों से इनसे रिलेटेड करके और भी चीजें पूछ ली जाती है, सिर्फ सिलेबस के अकॉर्डिंग ही नहीं चलता है आयोग। क्वेश्चन एक दो आ ही जाता है इधर उधर से। मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज तुगलक, सिकंदर लोदी, इब्राहिम लोदी, ये सब अलग अलग डायनेस्टी के लोग हैं, है भारत के मिडिल एज वाले पोर्शन के अंदर ही। फिर जो इसके अंदर इंपॉर्टेंट बात है कि जितनी भी चीजें हम लोग को पढ़नी है, ये सब के सब लोग एक टाइटल के अंडर आती है, जिसको हम बोलते हैं दिल्ली सल्तनत। ठीक, इस दिल्ली सल्तनत का टोटल सब के सब जो जितने भी लोग आए हैं उनका एडमिनिस्ट्रेशन हम लोग को देखना है।
जैसे भाई इल्तुतमिश है या फिर बलबन है, इनका एडमिनिस्ट्रेशन किस तरीके से है। फिर खिलजी ने अपना एडमिनिस्ट्रेशन अलग कर दिया होगा, उसने कुछ टैक्सेशन सिस्टम शायद अलग से बना दी हो, सबसे ज़्यादा टैक्स लेने वाला आदमी बन गया हो वो। मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम में कुछ नए सिक्के इसने चला दिए हों, है ना। तो इनके अलग अलग एडमिनिस्ट्रेशन रोल हम लोग को देखने होते हैं। फिर इस ये जो दिल्ली सल्तनत बनी थी, दिल्ली जो पहले तो भारत का जो आ, केंद्र हुआ करता था, फोकस पॉइंट हुआ करता था, वो कन्नौज हुआ करता था, लेकिन कन्नौज से दिल्ली शिफ्ट हुआ इनके टाइम में। तो अब ये दिल्ली किस तरीके से पतन के कारण इसके बने थे, इस दिल्ली के पतन के कारण किस क्या कारण बने थे कि ये दिल्ली अब यहाँ पर जो पहले एक शाही चेयर के नाम से जानी जाती, शाही खानदान के लोगों का मतलब नेतृत्व किया करती थी, अब वो धीरे धीरे शिफ्ट होकर के आगरा चली जाएगी, सिकंदराबाद चली जाएगी, है ना। तो उसके कुछ कारणों को देखना है। इसके अंदर ही यहाँ की सोसाइटी को देखना है, समाज को, यहाँ की अर्थव्यवस्था, इकोनॉमी को। इंडो इस्लामिक जो वास्तुकला है बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो हमारे यहाँ पर कल्चर वाले पार्ट के अंदर पढ़ा जाता है, ये हम लोग को देखना है। कहाँ कहाँ पर मस्जिदों का विकास हुआ है, कहाँ पर बड़े बड़े महल बनाए गए हैं, उनमें भारत की कला और भारत के बाहर से आने वाली कला, उसमें अफगानी भी हम लोग को देखनी है, ईरानी भी हम लोग को देखनी है, हिंदुस्तानी भी हम लोग को देखनी है। वो सब चीज़ इंडो इस्लामिक वास्तुकला के अंदर आ जाती है। फिर इसके साथ साथ पैरेलल पैरेलल हम लोग को साउथ इंडिया का, साउथ इंडिया कहने का मतलब ये वाला जो पोर्शन था, ये वाले पोर्शन का विजयनगर साम्राज्य भी हम लोगों को देखना है। इनके साथ साथ हम लोग को सूफी मत भी देखना है जैसे, और इस तरफ भक्ति आंदोलन भी हम लोगों को देखना है। सूफी मत और भक्ति आंदोलन, जैसे आप लोगों ने नाम सुने होंगे सूरदास, कबीरदास, है ना, ऐसी इस तरफ सूफी मत में अंदर भी देखना है आपको, देवबंदिया की तरफ भी देखना है, अहमदिया की तरफ भी देखना है, है ना। बहुत सारी चीज एंगल्स बन जाते हैं धीरे धीरे आगे जा करके। फिर हम लोग इस तरफ राजस्थान का अजमेर वाला जो है चिश्ती जो है, शेख सलीम चिश्ती, उस तरफ का भी एरिया हम लोग का एंगल देखना होता है इसमें, और इनसे रिलेटेड और बाकी जो फैक्ट्स बचते हैं भाई वो भी आपने देख लेना है। इसमें फिर हम लोग को देखना है इसी मिडिल एज के अंदर मुगल एम्पायर, मुगल साम्राज्य, उसमें बाबर का स्टार्टिंग कैसे रही थी, फिर शेरशाह सूरी, अकबर, शाहजहां, औरंगजेब, मुगल साम्राज्य, लिखे कुछ ही हैं बट पूछे लगभग सभी जाते हैं, तो हम लोग सबके बारे में देखेंगे। मुगल साम्राज्य का पतन कैसे हुआ, उसका एडमिनिस्ट्रेशन किस तरीके से चला था, उनके यहाँ पर जागीरदारी व्यवस्था किस प्रकार से थी, ज़मींदारी व्यवस्था, मतलब जागीरदारी मतलब ज़मीन की कैसी व्यवस्था हुआ करती थी, उसको कंट्रोल करने वाले एडमिनिस्ट्रेशन किस टाइप के हुआ करते थे, मनसबदारी व्यवस्था कैसी थी, इनके समाज सोसाइटी कैसी थी, इनकी अर्थव्यवस्था कैसी थी, इनका आर्ट एंड कल्चर, स्थापत्य कला वो कैसा रहा है। फिर इसके साथ साथ इनके पैरेलल हम लोगों को देखना होता है मराठा, सिख, जाट और एक राजपूत भी हम लोग पढ़ते हैं। ये सब की सब एम्पायर, मतलब जो छोटी छोटी रियासतें थी जो आगे जा कर के बहुत बड़ी बन गई थी, इनके पैरेलल ही हम लोग को देखना होता है पढ़ के, ठीक है। तो एक तो मिडिल इंडिया वाला पोर्शन ये बनता है। Then फिर हम लोग मॉडर्न इंडिया वाले पोर्शन के अंदर यूरोपियन का आगमन देखते हैं, पोर्चुगीज, डच, फ्रांसीसी। वैसे इसके अंदर थोड़े कम है, लेकिन हम लोग को पांच पढ़नी होती है, पीडीईएफ सिस्टम से पांच पढ़नी होती है, ठीक है। अब इस यूरोपियन पोर्शन के अंदर स्पेशल से कैटेगराइज किया है ब्रिटिश एम्पायर को। ब्रिटिश शासन की आर्थिक जो प्रभाव हमारे ऊपर पड़े थे उनकी पॉलिसी के, वो हम लोग को देखने होते हैं। जो ईस्ट इंडिया कंपनी बनी थी, ब्रिटिश शासन था, दो पोर्शन में बांट रखा है, सेवनटीन फिफ्टी एट से और एटीन फिफ्टी सेवन तक। सेवनटीन फिफ्टी एट क्यों? क्योंकि सेवनटीन फिफ्टी सेवन से इन्होंने रूल करना शुरू कर दिया था बंगाल से, बैटल ऑफ प्लासी से, प्लासी के युद्ध से। और अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह जब हुआ था उसके बाद से ये एडमिनिस्ट्रेशन कंपनी से शिफ्ट हो गया था ब्रिटिश एम्पायर पर। तो फिर वहां से हम लोगों को देखना आगे वाला पोर्शन और इनसे रिलेटेड फैक्ट्स। फिर जो नया समाज उन्नीसवीं सदी का बन के आया था, नाइनटीन सेंचुरी का जो नया सोसाइटी बन के आ रही थी, उसके अंदर कुछ धार्मिक सुधार आंदोलन जैसे राजा राम मोहन रॉय जी का हम लोग पढ़ते हैं, यंग बंगाल मूवमेंट हम लोग पढ़ते हैं, और थियोसोफिकल सोसाइटी हम लोग पढ़ते हैं। ऐसे बहुत सारे मूवमेंट हैं जो हम लोग को इस वाले पोर्शन के अंदर देखने होते हैं और इनसे रिलेटेड फैक्ट्स, जिसके अंदर अब भारत के अंदर वॉइसराय प्रोसेस जो चलती है, जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथ में जब ये प्रोसेस आती है तो यहाँ पर वॉइसराय सिस्टम चलता है। भारत भारत के अंदर एक वॉइसराय को बना करके भेज दिया जाता है, आगे जा करके उसी को ही हम गवर्नर जनरल के नाम से जानते हैं। तो इसके अंदर हम लोगों को स्पेशल से एटीन फिफ्टी सेवन का रिवॉल्ट देखना है, और जो हमारे यहाँ पर गैर आदिवासी और आदिवासी जातीय और किसान आंदोलन रहे हैं, ये वाले पोर्शन साथ साथ में ही देखना है। बहुत बड़ा पोर्शन है, दिखने में छोटा लगता है, लेकिन ये चीज़ ऐसी है, इससे आप साथ साथ में अपना मेंस तैयार कर सकते हैं। प्री और मेंस की तैयारी अलग अलग नहीं होती है, वो दोनों साथ में ही होकर के चलती है।
ठीक है। फिर अठारह सौ सत्तावन के बाद जो ब्रिटिश एम्पायर था उसका रूल एडमिनिस्ट्रेशन कैसा रहा था। फिर इंडिया के अंदर भारत सरकार अधिनियम क्या था, अठारह सौ अट्ठावन का जो इंडियन गवर्नमेंट एक्ट आया था उससे रिलेटेड फैक्ट्स देखना है। अठारह सौ अट्ठावन के बाद की देश के अंदर किस टाइप की एडमिनिस्ट्रेशन पॉलिसी रही थी, कैसी हमारी सोसाइटी की प्रोसेस रही थी, हमारे यहाँ पर जुडिशरी सिस्टम कैसा रहा था, जुडिशरी जो प्रणाली उन्होंने इम्प्लीमेंट की थी और उसका असर हमारे यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन पर, एजुकेशन पर और आपकी जुडिशरी रिफॉर्म सिस्टम, ये सब के सब हम लोगों को उठा करके इस अठारह सौ अट्ठावन के रिवॉल्यूशन के सॉरी एक्ट के बाद देखने होते हैं। अब बहुत इंपॉर्टेंट पोर्शन आता है भारत में राष्ट्रवाद का विकास और राष्ट्रीय आंदोलन का उदय। अब इसके अंदर हम लोग को क्या देखना होता है भाई, इसमें जो देश के अंदर एक बहुत बड़ी पार्टी बनी थी उस दौरान, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, इंडियन नेशनल कांग्रेस, वो किस तरीके से बनी थी, उसकी फाउंडेशन कैसी थी, उसके अंदर जो मॉडर्निस्ट लोग थे और एक्सट्रीमिस्ट लोग थे उनके बारे में देखना है, उदारवादी और अतिवादी, जिसको आप शुद्ध भाषा में गरम दल और नरम दल बोल दिया करते हैं, तो वो हम लोगों को देखना है इस कांग्रेस के साथ किस तरीके किस किस तरीके से उनका फेज चला था। शुरू के बीस साल मेहता जी के अंडर में रही थी, उसके बाद फिर लाला लाजपत राय जी जैसे लोग, है ना, जो उग्र विचारधारा के लोग थे, उनका वर्चस्व आने लगा था, विपिन चंद्र पाल जैसे लोगों का वर्चस्व कांग्रेस के ऊपर आने लगा था, उनके बारे में आगे हम लोग को पढ़ना है। इसी के अंदर रह करके बंगाल का विभाजन, सेपरेशन ऑफ बंगाल टॉपिक बनता है, जो स्वदेशी आंदोलन था देश का, मुस्लिम लीग की स्थापना इसके साथ साथ ही पढ़नी है। सूरत का स्पेशल जो सेशन हुआ था जिसमें कांग्रेस जो थी, कांग्रेस का विभाजन हो गया था, दो दो हिस्सों में बट गई थी, वही एक्सट्रीमिस्ट एंड मॉडर्निस्ट वाले में, जो नाइनटीन ज़ीरो सेवन में हुआ था स्पेशल से। इसी के अंदर मार्ले मिंटो एक्ट जो रिफॉर्म आया था, जिसने भारत के अंदर डिवाइड एंड रूल को मतलब एक तरीके से जन्म दिया था, यहाँ से पता चलता है, ये हम लोगों को पढ़ना है। इसके साथ साथ फर्स्ट वर्ल्ड वॉर देखना है जो नाइनटीन फोर्टीन से उठा करके नाइनटीन एटीन तक, और उसी के दौरान इंडिया के अंदर होम रूल लीग आंदोलन देखना है जो साउथ इंडिया से स्टार्ट हुआ था, विपिन चंद्रपाल सॉरी लोकमान्य तिलक और श्रीमती एनी बेसेंट जी, उन्नीस सौ सोलह से हम लोग देखते हैं। इसके अंदर ही लखनऊ पैक्ट हम लोग देखते हैं, जब इंडियन नेशनल कांग्रेस और इंडियन मुस्लिम लीग दोनों साथ में आ गई थी, और इवन एक्सट्रीमिस्ट और मॉडर्निस्ट लोग भी साथ में आने की बात कर गए थे। नाइनटीन ज़ीरो सेवन का अगस्त घोषणा जो ब्रिटिश पार्लियामेंट में हुई थी वो हम लोग को देखनी है। क्रांतिकारी आंदोलन जो इसी के छोटे छोटे से दौरान हुए थे, छुटपुट छुटपुट घटनाएं जिसको अंग्रेजों ने मतलब दबाने का बड़ा प्रयास भी किया था। इसके अंदर हम लोग जो बाहर के आंदोलन थे वो भी देखेंगे। जैसे हम लोग पढ़ते हैं गदर आंदोलन, जैसे जो क्रांतिकारी आंदोलन थे इसी के दौरान, इसी के अंदर गांधी युग देखते हैं, जो उन्नीस सौ पंद्रह से गांधी जी भारत में आएंगे, उनकी अलग अलग यात्राएं होंगी और उन्नीस सौ सत्रह अट्ठारह में दो तीन आंदोलन भी उनके देखने हम लोग इसी के इसी फेज के अंदर देखते हैं। भारत और विदेशों में क्रांतिकारी आंदोलन, ये उसी का ही एक पार्ट है। जैसे सैन फ्रांसिस्को में हुआ था, लंदन में भी कुछ घटनाएं चल रही थी और इंडिया के अंदर भी नासिक में बहुत ज़्यादा घटनाएं हो रखी थी, वो हम लोगों को देखनी होती हैं। भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस, इंडियन गवर्नमेंट एक्ट नाइनटीन नाइनटीन बहुत इंपॉर्टेंट है और इसकी हर एक चीज़ खोल के विस्तार से पढ़नी होती है, वो हम लोग पढ़ेंगे, जिसका आज हमारे इंडियन जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके ऊपर बहुत बड़ा रोल पड़ा। Then उसके बाद रॉलेट एक्ट वाली जो घटना थी वो हम लोग को देखना है। रॉलेट एक्ट जो था वो हम लोग को देखना है। उसके साथ साथ जलियांवाला बाग जो नरसंहार हुआ था उसके बारे में पूरा, खिलाफत मूवमेंट क्यों शुरू हुआ, घटनाएं बाहर से विदेश में जन्म जन्म ली थी और इम्पैक्ट इसका इंडिया के अंदर नज़र आया था। इसी के अंदर नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, असहयोग आंदोलन, वो रुका कैसे था चौरी चौरा घटना से, आंदोलन से। प्रथम गोलमेज फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस देखना है, गांधी इरविन पैक्ट देखना है। इसमें second and third round table जो कॉन्फ्रेंस थी वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इनसे रिलेटेड फैक्ट्स पूछ ले जाते हैं। कम्युनल अवार्ड और पूना पैक्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट। कम्युनल अवार्ड कैसा था, ये जो मार्ले मिंटो एक्ट था इसी को ही एक्सपेंड कर दिया था कम्युनल अवार्ड, वो हम लोग को देखना है। और फिर पूना पैक्ट किस किस के बीच में हुआ था, गांधी जी तो आमरण पर बैठ गए थे, फिर अंबेडकर जी गए थे उनको भाई साहब जी रहने दो, कुछ जूस जास पी लो, ऐसा मत करो, तो वो सब चीज़ हम लोग को देखना है। फिर इसी के अंदर Indian government act nineteen thirty five most important act. आज इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के दो सौ पचास प्लस जो आर्टिकल है हम लोग यहाँ से देखते हैं। हम इसी के फेस के अंदर नाइनटीन थर्टी नाइन का जो पाकिस्तान का अधिवेशन था वो देखते हैं, जिसमें पहली बार पाकिस्तान के मांग जैसी बात रखनी स्टार्ट हुई। क्रिप्स मिशन देखते हैं, इंडियन क्विट इंडिया मूवमेंट देखते हैं, कैबिनेट मिशन योजना बहुत इंपॉर्टेंट फेस। उसी के साथ साथ पैरेलल भारत में एक थीम चली आ रही थी, एक थीम चल रही थी आज़ाद हिंद फौज, जिसको आगे जा कर के जापान से रेगुलेट किया जाएगा। अंतरिम सरकार, ब्रिटिश लोग जब झुक गए थे कि हाँ भाई ठीक है, क्योंकि सेकंड वर्ल्ड वॉर चल रहा था, हाँ भाई ठीक है हम आपकी सरकार बना के देंगे, तो वो जो अंतरिम सरकार थी उसमें कौन कौन था, क्या उसके आ, मतलब क्लासिफिकेशन थी, किस तरीके से किसको कौन सा विभाग दिया गया। माउंटेंग्यू सॉरी माउंट बेटन योजना बहुत इंपॉर्टेंट। भारत का स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस, इंडियन फ्रीडम एक्ट नाइनटीन forty seven बहुत इंपॉर्टेंट।
फिर उसके बाद भारत का विभाजन, आज़ादी के बाद का भारत, देखने में एक लाइन है लेकिन बहुत बड़ा टॉपिक है ये। नवीन क्रियाकलाप संबंधित संगठन, मतलब यहाँ पर कहने का मतलब वो है कि इसी के अंदर हम कहने के लिए तो हिस्ट्री है, लेकिन मोटे मोटे से हम फैक्ट उठा करके देखते हैं। जैसे हमारे यहाँ पर योजना आयोग बना था, हमारे यहाँ पर फाइव ईयर प्लान्स बने थे, अलग अलग जो छोटे छोटे क्रियाकलाप हुए, जो बड़े डिसीजन लिए गए देश के लिए, वो हम लोग यहाँ पर उठा करके देखते हैं। तो ये था हमारा सिर्फ और सिर्फ एक हिस्ट्री वाला। अभी इतिहास पूरा नहीं हुआ है, उसके बाद फिर उत्तराखंड का इतिहास और संस्कृति भी है, ठीक। इसके अंदर जो उत्तराखंड की हिस्ट्री है वो तीनों वाली तीनों हिस्ट्री वो सब की सब हम लोग को इसके अंदर उठा करके देखनी होती है। इसके अंदर हम लोग बेसिकली वो देख लेते हैं कि भाई कहाँ कहाँ पर गुफाएं हैं जहाँ पर हम लोगों को पहले साक्ष्य मिले हैं, आदि मानव के साक्ष्य मिले हैं, इस टाइप से ज़्यादातर केव्स वगैरह के बारे में हम इसमें देखते हैं। और केव्स या गुफाओं से ही क्वेश्चन आता है इस वाले काल से, जो अभी तक हम लोगों ने एनालाइज किया है। फिर प्राचीन जो जनजातियां हैं, जो ट्राइबल कम्युनिटी है हमारे यहाँ पर, पाँच छः ही पढ़नी होती है आपको, ज़्यादा तो नहीं है। उसके बाद फिर कुणिद और कार्तिकेयपुर राजवंश, कत्यूरी राजवंश, इनके बारे में स्पेशल से नॉलेज लेनी होती है। फिर गढ़वाल के परमार परमार राजवंश और कुमाऊं के चंद राजवंश, गोरखा, उनका एडमिनिस्ट्रेशन, ब्रिटिश और टिहरी रियासत, ये कुछ इंपॉर्टेंट देखने में हम लोगों ने एक लाइन में ख़त्म कर दिए हैं, लेकिन एक लाइन में ख़त्म नहीं है ये। इनका भी इतिहास काफ़ी बड़ा चौड़ा आप लोगों को पढ़ना होता है, लेकिन ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाना होता है। वो मैंने आपको बुक वाले चैप्टर, जब मैं आपको बुक वाला सेक्शन बताया था, एक पूरी वीडियो बना रखी है, उस बुक से आप लोग अगर कर लोगे तो उससे बाहर आपको करने की ज़रूरत नहीं है पीसीएस के लिए। बाकी वनडे एग्जाम की बात नहीं मैं कर रहा हूँ इसमें। उत्तराखंड में स्वतंत्रता संघर्ष संघर्ष जो था, अठारह सौ सत्तावन का जो रिवॉल्ट था, उसमें उत्तराखंड का क्या कंट्रीब्यूशन रहा है, और क्वेश्चन पिछले वाले पीसीएस में पूछा गया था, लेकिन इससे नहीं पूछा गया था, वो पूछा गया था नेशनल मूवमेंट से कि उत्तराखंड के ये इनमें से कौन कौन से लोग थे जो इस वाले मूवमेंट में पार्टिसिपेट करने गए थे, तो वहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उत्तराखंड भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में उत्तराखंड का योगदान, इस वाले टॉपिक से क्वेश्चन आया था पिछली बार पीसीएस में, ठीक है। फिर उत्तराखंड के जन आंदोलन जैसे जन आंदोलन जैसे चिपको आंदोलन हुआ आंदोलन हुआ मैती आंदोलन हुआ, डोला पालकी हुआ, ऐसे जो केवल उत्तराखंड उत्तराखंड के हैं वो यहाँ से आप लोगों को कवर करने होते हैं। तो ये तो था आपका सिर्फ हिस्ट्री। अब इसमें यूनिट टू आती है जिसमें इंडिया, इंडिया एंड वर्ल्ड, इन दोनों की ज्योग्राफी। इसमें वर्ल्ड ज्योग्राफी, विश्व का भूगोल, जिसमें भूगोल की जो अलग अलग शाखाएं हैं, अलग अलग शाखाएं कैसे, जैसे आप लोग क्लाइमेटोलॉजी के बारे में देख लेते हैं, जियोमॉर्फोलॉजी के बारे में देख लेते हैं, लिथोस्फेयर, एटमॉस्फेयर, है ना, ये मतलब सॉइल का एक क्लासिफिकेशन चल गया आपका, एक जैव आपके होती है बायोडाइवर्सिटी, बायोलॉजिकल बायोलॉजी एक अलग से चला गया इसके अंदर, बहुत सारी जो इसकी अलग अलग डायमेंशंस हैं वो एक थोड़ी सी सरसरी नज़र में उठा करके देखनी होती है, ठीक है। इसमें हमारी जो अर्थ है और उसका सौरमंडल है बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एस्ट्रोनॉमी टॉपिक के अंदर आता है, खगोलिकी विज्ञान के अंदर टॉपिक आता है पूरा, ये हम लोग को देखना है। फिर जियोमॉर्फोलॉजी वाले टॉपिक के अंदर हम लोग अक्षांश और देशांतर, लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड के बारे में पढ़ते हैं। हम यहाँ पर पढ़ते हैं टाइम, टाइम किस तरीके से अर्थ पर मूव करता है, हर एक देश का अलग अलग टाइम है, जैसे हमारे यहाँ पर फिक्स है प्लस फाइव थर्टी है ना, ईस्ट वेस्ट नहीं, तो हर देश का अपना अलग अलग टाइम स्टैंडर्ड है, वो देखते हैं। फिर हमारी जो अर्थ है, अर्थ का रोटेशन एंड रिवॉल्यूशन दोनों हम लोग देखते हैं। अर्थ अपनी एक्सिस पर जो घूमती है उससे रिलेटेड चीज जानकारी, और अर्थ जो सन के चारों ओर घूमती है उससे रिलेटेड जानकारी। फिर किस तरीके से ग्रहण होते हैं, ग्रहण आपने सुना ही होगा, आज सूर्य ग्रहण है, ग्रहण है या फिर चंद्र ग्रहण है, ऐसे बहुत सारे केसेस होते हैं इसके अंदर भी। फिर इसी के अंदर हम लोग अलग अलग कॉन्टिनेंट के बारे में देखते हैं, माउंटेन्स देखते हैं, प्लेट्यू देखते हैं, आपके ग्राउंड्स देखते हैं, ग्राउंड्स मैदान। उसी के अंदर हम लोग फिर जलमंडल बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसके अंदर पूरे वर्ल्ड के अंदर जितने भी हमारे यहाँ पर ओशियंस हैं उन ओशियंस की स्टडी करते हैं। उसके अंदर जो लेक्स हैं, झील है, प्लस ये बाहर का एक टॉपिक इसके अंदर जुड़ गया है रॉक्स, रॉक्स हम लोगों को देखनी होती है। फिर हम लोग क्लाइमेटोलॉजी वाले टॉपिक के अंदर जल जो वायुमंडल है उस वायुमंडल की परतों के बारे में देखते हैं, जो एक ही टॉपिक हम लोग देखते हैं उसमें क्षोभ मंडल, मध्य मंडल, है ना, मतलब एक्सोस्फेयर वगैरह, मिथो में आपका मीजोस्फेयर हुआ, इस टाइप की जो लेयर्स हम लोग देखते हैं उनकी जो स्पेशल से जो उनकी संरचना बनी हुई है उनकी इंफॉर्मेशन क्या क्या उसके लिए मतलब जो ज़रूरी चीज़ें होती हैं, क्या उसकी खास बात होती है, ओजोन लेयर कहाँ है, रॉकेट कहाँ पर उड़ाए जाते हैं, कहाँ पे सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह वेव्स पाई जाती हैं, उस टाइप की उसमें। फिर उसमें बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है इंसुलेशंस, सूर्य सौर ताप ताप मतलब हमारी जो अर्थ है, हमारी अर्थ पर जो सूर्य की किरण आ रही है उनसे रिलेटेड चीज़ें कि भाई कहाँ पर सबसे ज़्यादा, जैसे पहाड़ है, एक पहाड़ है, एक पहाड़ के एक तरफ ही सिर्फ पेड़ पौधे नज़र आ रहे हैं, दूसरी तरफ पेड़ पौधे है ही नहीं, भाई क्यों नहीं है ये, तो सब वो इस कॉन्सेप्ट से क्लियर होता है, वो सब का सब इस कॉन्सेप्ट से क्लियर होता है। फिर हम लोग आर्द्रता देखते हैं, भाई मौसम के अंदर जो ह्यूमिडिटी वगैरह होती है उसके बारे में। महासागरीय नितल की बनावट बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जो हमारे ओशियंस हैं उन ओशियंस का जो फ्लोर है उस फ्लोर पर किस टाइप की बनावट देखने को मिलती है, कहीं गड्ढा है, कहीं पहाड़ी है, कहीं छोटे छोटे रिज हैं, है ना, इस टाइप की चीज़ें। फिर हम समुद्र के अंदर जो वेव्स, धाराएं वगैरह होती हैं वो हम लोग देखते हैं, करंट्स जिसको हम बोलते हैं बड़े लेवल पर। उसी के अंदर हम लोग ज्वार भाटा, टाइड वगैरह देखते हैं। समुद्र का तापमान किस तरीके से काम करता है, टेम्परेचर, समुद्र के अंदर जो सलाइनपन उसका आता है वो किस तरीके से आता है, समुद्र खारा क्यों हो रहा है भाई, कहीं पर पानी उसका कम खारा है, कहीं पर मीठा है, क्यों हो रहा है। इसी के अंदर फिर टॉपिक के अंदर हम लोग एग्रीकल्चर वाला पोर्शन देखते हैं, पौधे, जो पेड़ पौधे हैं, जंतु, पशुपालन, एनिमल हस्बेंड्री, एनर्जी, खनिज संसाधन, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यहाँ से हर बार एक क्वेश्चन आता है, फिक्स है, एक क्वेश्चन इस वाले टॉपिक से आता ही आता है। और ये पता कैसे चलेगा आपको, पेपर, क्वेश्चन पेपर एनालाइज करके। इसी के अंदर हम लोग इंडस्ट्रीज देखते हैं, वर्ल्ड की इंडस्ट्रीज, भाई विश्व के अंदर आ, किस देश के अंदर सबसे ज़्यादा कॉटन बन रहा है, सबसे ज़्यादा मांस की फैक्ट्रियाँ कहाँ पर है, क्यों है, मतलब उनके पीछे के लॉजिक भी, सबसे ज़्यादा भाई आयरन का प्रोडक्शन कहाँ हो रहा है, वो सब इंडस्ट्री वाले सेक्शन के अंदर जाता है। फिर इसी के अंदर हम लोग को पॉपुलेशन वाला टॉपिक देखना होता है, अलग अलग जनजातियाँ प्रजातियाँ देखनी होती हैं। टॉपिक जो वर्ल्ड की, जैसे जायरा कम्युनिटी हुई, अफ्रीका की कम, कुछ कम्युनिटीज़ हुई, तो वो इस टॉपिक के अंदर उठा करके देखते हैं। और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जो करंट में भी बहुत ज़्यादा मुद्दे में हम लोग पढ़ते ही रहते हैं कई बारी, प्रवास, माइग्रेशन। ये माइग्रेशन, ये टॉपिक तो अभी बंगाल के बीच में म्यांमार में जब हुआ था एक केस, वहाँ की गवर्नमेंट ने कुछ विशेष कम्युनिटी को मतलब वहाँ से निकाल ही दिया था, तो माइग्रेट कर गई थी इंडिया की तरफ, बांग्लादेश की तरफ, और फिर बांग्लादेश के भी कुछ लोग माइग्रेट कर गए। तो ये प्रवास बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है वर्ल्ड के हर एक देश के अंदर। जैसे आज के टाइम में इसराइल और फ़िलिस्तीन वाला केस चल रहा है, तो वहाँ पर भी एक बहुत बड़ी घटनाएं देखने को मिल रही है, तो ये ज्योग्राफी से उठा करके हम लोग पढ़ते हैं। फिर ट्रांसपोर्टेशन देखते हैं हम, कम्युनिकेशंस, संचार, अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखाएं जो इंपॉर्टेंट है। पूरे देश के दो सौ छह देश नहीं पढ़ने हैं, कुछ ही पढ़ने हैं, कुछ की ही इंटरनेशनल बाउंड्रीज देखनी होती है। जैसे भारत और पाकिस्तान की है, बड़ी इंपॉर्टेंट है, चाइना की है, जैसे आ, यू एस ए और कनाडा की है, इम्पॉर्टेंट है। ऐसे बहुत सारे देश हैं, इटली हुआ, फ्रांस हुआ, कई सारे देश हैं। तो सिर्फ कुछ ही चुनिंदा पढ़ने हैं। उसके बाद फिर इन्वायरमेंट, पर्यावरण और विश्व व्यापार, इंटरनेशनल जो ट्रेड है उसके बारे में देखना है। इसके अंदर स्पेशल से कुछ ग्रुप्स देखने हैं, जो क्षेत्रीय आर्थिक गुट हैं, ग्रुप्स देखने हैं। जैसे हम लोग आसियान के बारे में देख लेते हैं ना, ऐसे वर्ल्ड के अंदर भी कुछ देखने होते हैं। और इनसे रिलेटेड ये जो वर्ड लिखा है ना, भौगोलिक शब्दावलियां और संबंधित अन्य पहलू, ये वर्ड जो लिखा है, ये वर्ड लिखा है स्पेशल करंट अफेयर से। प्लस जो पुराने टाइम से जो छोटी छोटी वर्ड्स चल रहे हैं, जैसे मैं आपको बताऊं Uttarakhand P C S mains में क्वेश्चन आया था कि बताओ जो डेक्कन ट्रैप हम लोग लिखते हैं, ये डेक्कन ट्रैप का मतलब क्या है। अब ये एक टर्म हो गई, शब्दावली हो गई, एक टर्म हो गई। अब उसको एक्सप्लेन करना था डेक्कन ट्रैप क्या होता है। डेक्कन ट्रैप आपने सुना होगा साउथ इंडिया की तरफ, डेक्कन ट्रैप वो एक सीढ़ीनुमा आकृति है जो वॉल्केनो से बनी है। तो ऐसी बहुत सारी टर्म्स पूछ ली जाती है कई बारी प्री के एग्जाम में भी, और ये मेंस में भी काम आती है। तो ये तो था आपका वर्ल्ड ज्योग्राफी वाला। फिर ऐसे ही आपका आता है इंडियन ज्योग्राफी का, भारत का भूगोल। इसमें सबसे पहले तो इंट्रोडक्शन वाला पोर्शन देखना है कि भाई अपना इंडिया है, उसके चारों तरफ कौन से देश है, कौन सा समुद्र है, कौन सा ओशन है, कौन सा सी है, कौन सी बे है, है ना, इस टाइप की मोटी मोटी सी बात। फिर उत्तराखंड सॉरी इंडिया के अंदर जो इम्पोर्टेंट रिलीफ्स हैं, स्ट्रक्चर्स बने हैं, उच्चावच, कहीं पर मैदान है, कहीं पहाड़ है, कहीं रेगिस्तान है, उनके बारे में, उनकी संरचना वगैरह, उनका स्ट्रक्चर वगैरह। फिर उत्तराखंड सॉरी उत्तराखंड बोल लिया बार बार क्योंकि उसके नीचे उत्तराखंड ही है। इंडिया की क्लाइमेट, वैसे इंडिया के अंदर पूरे वर्ल्ड के कंपैरिजन में देखा जाए तो लगभग सेवनटीन टाइप की क्लाइमेट हमारे यहाँ पाई जाती है, सत्रह प्रकार की जलवायु अगर विशेषता देखी जाए। लेकिन नॉर्मली ऑन एन एवरेज अगर हम वर्ल्ड के साथ चलते हैं तो हम लोग मुश्किल से चार पांच टाइप की सिस्टम को देखते हैं। हर क्षेत्र, हर रीजन का क्लाइमेट अलग है, बट हम यहाँ उस हर रीजन के क्लाइमेट के बारे में बात नहीं करेंगे, कुछ जो मोटे नेशनल लेवल पर चलते हैं उनसे बात ही करेंगे। इसमें जो ड्रेनेज सिस्टम हमारे यहाँ पर है, जितनी भी नदियाँ वगैरह हैं उनके बारे में हम लोगों को पढ़ना है। हमारे यहाँ की जो स्पेशल वनस्पति, पौधे, जंतु, पशुपालन, मिट्टी, जल संसाधन, इरिगेशन, इलेक्ट्रिसिटी, एग्रीकल्चर, जो मिनरल्स हैं, इंडस्ट्रीज़ हैं, पॉपुलेशन है, जनसंख्या, अर्बनाइजेशन, नगरीकरण, परिवहन, आपका ट्रांसपोर्टेशन, संचार, कम्युनिकेशन, जो कम्युनिकेशन सिस्टम हम लोग का है, विदेशी व्यापार किस तरीके से किस देश के साथ कितना कर रहे हैं, कहाँ से हो रहा है, किस बंदरगाह से हो रहा है, देश की जो शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब्स हैं उनके बारे में, हमारी जो सामाजिक परिस्थितियां हैं, जो सोशल हमारा स्ट्रक्चर है या जो सिस्टम बना हुआ है आज के टाइम में, जो चीज़ें हम फेस कर रहे हैं वो डेमोग्राफी से हम लोग देखते हैं। अधिवास, प्रदूषण संबंधित जो चीज़ें हैं, कहने के लिए बहुत छोटा सा कुछ वर्ड्स में बहुत बड़ा टॉपिक है ये, छोटा मोटा नहीं है। आपको एक एस डी एम रैंक के लिए भेजा जा रहा है तो बहुत कुछ काम करके जाना पड़ेगा, ऐसे ही नहीं जाएगा। उत्तराखंड की ज्योग्राफी में चीज़ें वही हैं भाई, हमारी लोकेशन क्या है, भू आकृतियाँ किस किस टाइप की हमारे यहाँ पर है, मतलब कैसी लैंडफॉर्म्स हैं हमारे यहाँ पर, हमारे यहाँ की क्लाइमेट कैसा है, जल प्रवाह तंत्र, मतलब वही हमारे यहाँ की जितनी भी रिवर सिस्टम्स है उसके बारे में बात की जा रही है, किस टाइप के हमारे यहाँ पर पेड़ पौधे पाए जाते हैं, इरिगेशन व्यवस्था फैसिलिटीज़ कैसी है, इम्पोर्टेंट जो सिटीज़ हैं, पर्यटन स्थल जो इम्पोर्टेंट हमारे यहाँ पर एक तरीके से टूरिज्म प्लेस है, वो वो सब उत्तराखंड साइट पर वेबसाइट पर मिलती है, बड़ा आराम से पढ़ा, ये पोर्शन आराम से हो जाता है ज्योग्राफी का। पॉपुलेशन का, पॉपुलेशन कहने का मतलब यहाँ जनगणना से रिलेटेड हम लोग बात करते हैं, सेंसेस। इसमें उत्तराखंड की tribal community and S C and S T community के बारे में देखते हैं, ट्रांसपोर्टेशन देखते हैं किस टाइप का है हमारा यहाँ पर, एनर्जी किस टाइप के एनर्जी रिसोर्सेज हैं हमारे यहाँ पर। ज़्यादातर हमारे यहाँ पर क्या है, अब सोलर प्लांट पे भी बहुत ज़्यादा फोकस कर रही है गवर्नमेंट, और हाइड्रो जो इलेक्ट्रिक प्लांट्स हैं वो हमारे यहाँ पर अच्छे खासे हैं। औद्योगिक विकास किस तरीके से है, तो हम लोग को स, मतलब अपने उत्तराखंड के अंदर जो स्पेशल से गवर्नमेंट जिन जिन रीजन पर फोकस करती है, जैसे रुद्रपुर हुआ, जैसे उत्तर रुड़की वाला प्लेस हुआ, जैसे नारसन वाला प्लेस हुआ, या फिर जैसे हरिद्वार के पास वाला बी एच ई एल वाला पोर्शन हुआ, बहुत सारी ऐसी प्लेस है। मैं सिर्फ इस वाले इलाके की बात बता रहा हूँ। तो उसके अंदर हम लोगों को देखना है हमारे यहाँ पर जो प्राकृतिक आपदाएं रही हैं उनका क्या क्रम रहा है वो देखना है, संबंधित पहलू इनसे रिलेटेड और बाकी, ठीक है। तो ये था सिर्फ ज्योग्राफी। अब इसी के अंदर यूनिट थर्ड आती है भारतीय राज व्यवस्था, बहुत इंपॉर्टेंट। पूरी की पूरी पार्लियामेंट्री सिस्टम किस तरीके से काम करता है। शब्द एक है लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन को निकाल करके फेंक दिया है, पूरे कॉन्स्टिट्यूशन में से निकल करके जाना पड़ेगा।
देखो, राज्य व्यवस्था के अंदर भी दो टाइप के क्वेश्चन आते हैं हमारे पास। एक वो आते हैं जो करंट में चल रहे हैं और एक वो आता है जो सिर्फ हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को आपने पढ़ा और वहाँ से आपने चीज़ें देखी और निकल के आपने आंसर चेप दिया। तो इसमें पूरा का पूरा तंत्र निकालना है, गठबंधन की राजनीति कैसी होती है, मतलब ये सब इम्प्लीमेंट पोर्शन है। क्षेत्रवाद, जातिवाद, संप्रदाय संप्रदाय सांप्रदायिकता, मतलब जिस जैसे हम बोलते हैं ना ये हिंदू मुसलमान कर रहा है, इस टाइप की चीज़ें, आतंकवाद, नक्सलवाद, ये सब चीज़ आपको इसी पोर्शन के अंदर पढ़नी है जो करंट अफेयर के इशू आप लोगों को नज़र आते हैं। फिर गवर्नमेंट की कुछ पॉलिसीज़ जो स्पेशल कल्याण के ऊपर टिकी होती हैं, जो एस सी, एस टी, अन्य पिछड़ा वर्ग, ओ बी सी या अल्पसंख्यक वर्ग हैं, मतलब माइनॉरिटीज़ हैं, उनके लिए जो स्पेशल से गवर्नमेंट की जो व्यवस्थाएं हैं, कानून बनाती हैं गवर्नमेंट का, जो संस्था जो उनकी स्पेशल से इंस्टीट्यूट्स बना रखे हैं, जो प्रोसेसेस हैं, उनके इम्पैक्ट, वो सब चीज़ आपको देखने होते हैं। इसमें जो सेक्स बेस्ड हमारे यहाँ पर राजनीति चलती है, उसमें समानता, मतलब महिला और पुरुष के बेस पर भी बात चल रही है कि आ, किस किस तर प्रकार की हमारी गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ हैं, समानता इक्वालिटी को लेकर के, आरक्षण रिजर्वेशन सिस्टम क्या है, अधिकारिता पर मतलब उनके अथॉरिटीज़ पर, पावर्स पर, कल्याण वेलफेयर, उनकी सिक्योरिटी, सुरक्षा के उपाय किस प्रकार से हैं, वो सब चीज़ें जो स्पेशल कम्युनिटी बेस है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। हमारे सिलेबस ही बता देता हमको पढ़ना क्या है जी एस के अंदर। और इवन हमारे यहाँ इलेक्शन रिफॉर्म्स किस किस टाइप के हुए हैं वो पूरा इतिहास उठा करके देखना होता है। शासन का संस्थागत और प्रक्रिया किस तरीके से काम करती है, देश के अंदर यूनिटी का नाभिकीय नीति किस प्रकार से रही है हमारी, बीच में चेंज की थी दो हज़ार पंद्रह के आसपास आकर के दोबारा, पर्यावरण की क्या क्या समस्याएं हैं। इसके साथ साथ हमारे यहाँ आर्थिक और वित्तीय सुधार, आर्थिक और वित्तीय सुधार किस तरीके से रहे हैं, जो एल पी जी की पॉलिसीज अगर कभी आपने सुनी हो वो हम लोग देखते हैं, जो नाइनटीन नाइंटी वन से उठा करके इंडिया के अंदर उसका प्रभाव देखने को मिला था, उसके अंदर किस तरह के प्रकार की राजनीति रही है और शासन पर इसके क्या प्रभाव पड़े हैं, इनसे रिलेटेड कौन कौन सी योजनाएं, processes, banking system, NABARD, I D B I, I D B I, ये सब चीज़ें हम लोगों को सिर्फ इस आर्थिक क्षेत्र के बारे में देखना है। नाइनटीन नाइंटी वन के बाद इंडियन जो गवर्नमेंट थी वो एक एम्पायर का काम करने लगी थी। जैसे टीवी में बैठे वाला थर्ड अंपायर होता है ना, भाई तुमने गलत किया, तुमने सही किया, काम कोई और कर रहा है, वो काम सिर्फ सरकार करने लगी थी उन रिफॉर्म्स के बाद। फिर इंडिया के अंदर संस्थागत सुधार कैसे, जैसे ये कुछ M N R I G A, बहुत सारे हैं इंस्टीट्यूट सर जो संस्थागत हमारे यहाँ पर किए गए। जैसे ये तो पुरानी चीज़ें हो गई, मैं आपको नहीं बताता हूँ। जैसे योजना आयोग है ना, उसको नीति आयोग बना दिया, तो ये भी क्या है, एक संस्थागत सुधार है। तो ऐसे बहुत सारे संस्थागत सुधार हम लोग को देखने होते हैं, जिसमें P P P partnership, public private partnership जैसे चीज़ें हम लोग देखते हैं। आजकल की सड़कें भी ऐसी इस पॉलिसीज़ पर बनती हैं। देश की राजनीति और प्रशासनिक प्रक्रिया में नागरिकों की भागीदारी, वो हम लोग पब्लिक प्रोग्राम्स देखते हैं। जैसे एक प्रोग्राम गवर्नमेंट ने चला रखा है, फॉरेस्ट मैनेजमेंट प्रोग्राम। वो क्या है, कुछ ऐसे रीज़न है हमारे यहाँ जो जंगल काटने पर पहले हम लोग बैन लगाते थे, गवर्नमेंट बोलने लगी कि भाई गांव देहात के जो लोग हैं अब हम उनको ही अधिकारी बना देंगे। तो ये क्या है, वो ही नागरिकों की भागीदारी के प्रोग्राम चल रहे हैं। सिविल सोसाइटीज़ किस तरीके से, लोकपाल और लोकायुक्त जो अन्ना हजारे जी के मूवमेंट के बाद हमारे यहाँ पर गवर्नमेंट ने देखने को मिला था। उसके साथ साथ जो अलग अलग फैक्ट्स हैं इनसे रिलेटेड, वो अभी तक कोई इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की बात नहीं चली है, लेकिन ये हमारी पॉलिटी वाले सिस्टम के अंदर देखने को मिलता है, ये पढ़ना ही है। उसके साथ साथ इंटरनेशनल लेवल पर, मतलब I R वाला पोर्शन, संयुक्त राष्ट्र की जो संस्थाएं हैं, यूनाइटेड नेशंस, वो हम लोग को देख रही हैं। जो इंपॉर्टेंट अदर इंस्टीट्यूट्स हैं जैसे I am F हुआ, वर्ल्ड बैंक हुआ, आई आपका डब्ल्यू टी ओ हुआ, इस टाइप के और इंस्टीट्यूट्स। वैश्विक स्तर पर पर्यावरण की समस्याएं, कोप ट्वेंटी थ्री बहुत इंपॉर्टेंट था, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ वाला, वो हम लोग को इस टाइप के देखने हैं जो आज के टाइम में करंट में भी बहुत ही चर्चाओं में रहते हैं। सार्क देखो स्पेशल से बता दिया, सार्क, आसियान और साफ्टा और अन्य क्षेत्रीय गुट, इन तीन पर तो, पर तो बहुत स्पेशल से ध्यान रखना। बाकी और जो छोटे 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 ग्रुप्स बनते हैं वो तो है ही। विश्व के बड़े मुद्दों पर भारत का दृष्टिकोण, विश्व और बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये वाला मुद्दा हर साल छाता है, हर साल आता है। ये कौन सा मुद्दा है? बीच में आपने सुना होगा सीरिया के अंदर ऐसा हुआ था कि केमिकल वेपन चल गए थे। जैसे आप लोग बीच में कुछ लोगों ने ये भी कहा था कि जो कोरोना वायरस है ये भी एक तरीके का केमिकल वेपन ही है कि चाइना ने चला दिया, जिससे पूरे वर्ल्ड को एक तरीके से परेशानी हुई, बहुत से लोग मारे भी गए। तो उस टाइप के चीज़ों की बात कर रहे हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि चाइना ने वो काम कर दिया है, ऐसा लोग बोलते थे। तो निरस्त्रीकरण से रिलेटेड हम लोग वो चीज़ें देखते हैं जो बड़े मुद्दे हैं। सॉरी, ये तो स्त्रीकरण है, लेकिन एक शस्त्र वाला भी होता है, मतलब जो वेपन्स वाला, वेपन्स के रिलेटेड। यहाँ पर स्त्री के बारे में बात करते हैं, मानवाधिकार के बारे में बात करते हैं, वैश्विकता के बारे में बात करते हैं, जो बड़े मुद्दे हैं। और अब इसमें एक मुद्दा और जुड़ गया है, आतंकवाद।
ये भी एक बड़ा मुद्दा है, वैश्विक मुद्दा है। तो इस टाइप से अलग अलग जो विश्व के बड़े मुद्दे हैं उन पर भारत का क्या दृष्टिकोण है। ब्रिक्स और भारत के लिए इसका क्या महत्व। ब्रिक्स एक संगठन है जिसमें ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना जैसे देश, उसका साउथ अफ्रीका जैसे देश उसके आ, मेंबर हैं, और इनसे रिलेटेड अलग फैक्ट्स। और अब आता है भारत का संविधान, और मुझे इसमें बताने की ज़रूरत नहीं है, हमको ये सारा ही पढ़ना होता है भारत का संविधान। इसमें किस तरीके से कॉन्स्टिट्यूशन बना, कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली कैसे काम करी थी हमारी, हमारी प्रियम्बल किस तरीके से थी, भारत की संविधान की मूल विशेषताएं क्या थी, क्या रही है, वो पहले पार्ट के अंदर ही आता है। मौलिक अधिकार, मौलिक कर्तव्य, fundamental rights and fundamental duties, D P S P, राज्य के नीति निर्देशक तत्व पार्ट फोर, संविधान संशोधन की प्रोसेस कैसी होती है, महत्वपूर्ण संविधान संशोधन कौन कौन से हुए हैं, भारत में शासन की संघीय और संसदीय प्रणाली, जो हमारी इंडियन गवर्नमेंट है उसमें फेडरल सिस्टम और पार्लियामेंट्री जो सिस्टम है वो किस तरीके से काम कर रहा है, क्या है, इंपॉर्टेंट जो कमिटीज़ हैं उनके बारे में, संवैधानिक निकाय जो इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूट्स हैं या इंपॉर्टेंट जो पावर अथॉरिटी बॉडीज़ हैं वो, जैसे इलेक्शन कमीशन हुआ, Comptroller and Auditor General of India हुआ, या यू पी एस सी हुआ, ऐसे बहुत सारे हैं। जुडिशरी हमारी, उसमें सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय, हम लोग इसमें डिस्ट्रिक्ट कोर्ट भी पढ़ते हैं, पूछ लिया जाता है कई बारी। तो ये हम लोगों को सिर्फ पॉलिटी वाले सेक्शन में देखना है। और भारतीय राजनीति में ये मतलब ये इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को और डिस्क्राइब करके रखा है, उससे रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें भी हैं जो करंट अफेयर से बनती है हमारे पास। प्रेसिडेंट हुआ, प्रधानमंत्री हुआ, उसकी परिषद कैसे काम करती है, सचिवालय कैसे काम करता है, प्रधानमंत्री का कार्य कैसे काम करता है, पी एम ओ ऑफिस काम काम कैसे करता है, हमारे यहाँ पर जो राज्यपाल है वो कैसे काम करता है, वो उसकी शक्ति कैसे है, उसका सचिवालय कैसे काम करता है, उसके मुख्य सचिव के कैसे काम होते हैं, वो सब चीज़ इसके अंदर रख दी। मतलब फुल डिटेल करती, इतनी डिटेल है कि आप इस डिटेल पर जाकर के आई ए एस के एग्जाम में बैठ के हाँ देख सकते हो, हाँ ये तो मुझे पता था। ठीक है, भारत की संसद और राज्य विधान परिषदें कैसे काम करती है, चुनाव तंत्र वगैरह, दल बदल अधिनियम वगैरह, ये सब चीज़ हम लोग उसके अंदर ही देखेंगे, राजनीतिक दल, दबाव समूह, प्रेशर ग्रुप्स वगैरह। कहने का मतलब ये पूरा कॉन्स्टिट्यूशन से ही उठा करके चिपका रखा है, आपको ये सब चीज़ें मोस्टली कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ही पढ़नी है। ठीक है, और एक स्पेशल से पॉइंट आउट किया है पंचायती राज, बहुत इंपॉर्टेंट है, हर बार एक क्वेश्चन आता है। Uttarakhand PCS का तो इतिहास रहा है, हर बार एक क्वेश्चन देखने को मिला है जिसमें स्पेशल से पंचायती राज सिस्टम के क्या क्या अधिकार है, कैसे काम करता है, कैसे इलेक्शन की प्रोसेस है, क्या फाइनेंशियल राइट राइट्स हैं उसके, कैसे आया था, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कहाँ उसकी जगह है, शेड्यूल्स कौन कौन से हैं, शेड्यूल्स में कौन कौन से वर्क्स उनको दे रखे हैं, हर एक चीज़ आपको देखनी होती है इसमें। उसके साथ साथ लोक नीति, जो हमारे गवर्नमेंट के अलग अलग नियम बना रखे हैं जो हमारे लिए भी है, जैसे सूचना का अधिकार हुआ, राइट टू इंफॉर्मेशन हुई, राइट टू एजुकेशन हुआ, आ, सेवा का अधिकार, ये क्वेश्चन पूछ लिया था, सेवा का अधिकार पीसीएस के प्री में पूछा था, लास्ट टाइम पूछा था। सेवा का अधिकार अधिनियम कब आया था, सब नहीं, उसमें पूछा था विश्व के अंदर सबसे पहली बार कौन सा देश था जिसने ये राइट दिया था, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा था। फिर अधिकारों से संबंधित मुद्दे कहाँ कहाँ पर आप लड़ सकते हो, ये तो नागरिकता, ये हम पार्ट टू के अंदर पढ़ लेते हैं पचपन वाला। बाकी S C, S T, O B C, women's, इन सब से रिलेटेड जो अधिकार के अलग अलग हमारे यहाँ पर सरकार ने एक्ट बना रखे हैं वो हमको इसके अंदर ही पढ़ने होते हैं। फिर उसके बाद उत्तराखंड की राज व्यवस्था, जितनी चीज़ें मैंने आपको नौ ऊपर बताई हैं वो सब की सब चीज़ें अब उत्तराखंड के ऊपर एप्लीकेबल होती है। किस तरीके से उत्तराखंड का शासन चलता है, राज्यपाल किस तरीके से काम करता है, विधायिका, मुख्यमंत्री, ये सब चीज़ उत्तराखंड पर एप्लीकेबल है। वैसे इसमें उत्तराखंड वाले पोर्शन में सिर्फ उत्तराखंड के फैक्चुअल डेटे पे काम पूछ, पूछा जाता है, जैसे उत्तराखंड के पहले मुख्यमंत्री कौन थे या फिर पहले उत्तराखंड के आयोग के अध्यक्ष कौन थे, इस टाइप की चीज़ें ज़्यादा पूछी जाती है, क्योंकि मोस्टली जो मैकेनिज्म है वो पूरा देश वाला है, तो यहाँ से अलग से क्या पूछा जाए तो फैक्चुअल डेटा पूछा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट जो यूनिट है आर्थिक और सामाजिक विकास, थोड़ा सा इम्पोर्टेंट पोर्शन जो आप लोग आमतौर पर इकोनॉमी के अंदर पढ़ते हैं। आर्थिक नीतियाँ कैसी है भारत में, भारत में आर्थिक सुधार रिफॉर्म्स, ये रिपीट हुआ है पहले भी, मैं मैंने आपको बताया था वो एल पी जी की पॉलिसीज कैसे रही है, एफ डी आई कैसे काम करता है, इन्फ्लेशन का क्या सिस्टम है, कैसे मैकेनिज्म है उसका। हमारे यहाँ पर सामाहिक प्रगति मतलब जो डेवलपमेंट के प्रोग्रेस के जो वर्क्स हैं हमारे यहाँ कैसे काम कर रहे हैं, आर्थिक विकास बनाम पर्यावरण संरक्षण बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, करंट अफेयर का टॉपिक आता है इससे। गरीबी बेरोजगारी से इम्पोर्ट रिलेटेड जो हमारे यहाँ प्रोग्राम्स चल रहे हैं, मानव विकास सूचकांक किस तरीके से, human right human development index और रिपोर्ट दोनों ही पूछी जाती है।
जनगणना से इंडिया की भी और स्पेशल उत्तराखंड की भी, उसके विकास के और जनसंख्या के क्या क्या पहलू रहे हैं, हमारे यहाँ अर्बनाइजेशन के क्या क्या मुद्दे हो रहे हैं, लोग गांव छोड़ के शहरों की तरफ भाग रहे हैं, सरकार चाहती है अब गांव में ही सुविधा दे दें ताकि शहरों पे ज़्यादा इतना दबाव ना हो। बजट की क्या क्या विशेषताएं हैं, आर्थिक जो भारत की अर्थव्यवस्था है उसकी क्या क्या विशेषताएं हैं वो हमको देखनी है। प्राकृतिक और ऊर्जा संसाधन, व्यापार, वाणिज्य, मतलब जो कमर्शलाइजेशन हम लोग करते जा रहे हैं, चीज सॉरी कॉमर्स हुआ, उद्योग, इंडस्ट्री, पॉलिसीज़, परियोजनाएं जो इम्पोर्टेंट योजनाएं हैं, टैक्सेशन सिस्टम कैसा है, बैंकिंग सिस्टम कैसा है, मतलब राष्ट्रीय विकास, राष्ट्रीय आय, भारत की कृषि, ये सारा का सारा मुद्दा आपको पूरा का पूरा इसमें हमारे इकोनॉमी वाले पोर्शन में देखना है। और इसी इकोनॉमी वाले पोर्शन के अंदर जोड़ा जाएगा इंटरनेशनल वाला, ये मैं आपको पहले बता भी चुका हूँ, जो इम्पोर्टेंट इंस्टीट्यूट्स हैं पूरा आयोग ने खोल के रख दिया भाई, आप लोग इन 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 उनमें से उठा करके पढ़ लो। डब्ल्यू टी ओ हुआ, आई बी डी, और एक क्वेश्चन बनता, लगभग एक क्वेश्चन देखने को मिल रहा है जो पैटर्न देखने देखने को मिलता है हमको प्री के एग्जाम में। डब्ल्यू टी ओ हुआ, I M F, ASEAN, OPEC, BRICS, SAFTA, SAARC जैसे संगठन, ये सब चीज़, एफ डी आई, फीरा, ये क्या कौन सा नियम है, मनी लॉन्ड्रिंग वाला क्या जो एक्ट लेकर के आई थी गवर्नमेंट वो क्या है, मानव विकास सूचकांक ये हम लोग पढ़ चुके हैं पहले से ही, बता चुका हूं मैं आपको अभी तक। परिभाषिक शब्दावलियाँ ये करंट अफेयर से आती है, जैसे मैंने आपको ज्योग्राफी की बताई थी। जैसे पूरा पोर्शन उधर उसका है हमारे पास इंडिया का, ऐसी उत्तराखंड का, उत्तराखंड के अंदर पॉलिसीज़ कैसे है, परियोजनाएं कैसी है, योजनाएं कैसी हैं, वो सब चीज़ें। वहीं यूनिट फाइव आती है सामान्य विज्ञान और प्रौद्योगिकी, मतलब science and science and tech वाला पोर्शन। इसके अंदर जितने भी हमारे यहाँ पर करंट अफेयर के मुद्दे हैं वो राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय सम्मान, मतलब जो अवार्ड्स वगैरह दिए जाते हैं, प्राइज़ वगैरह मिलते हैं, जो इम्पोर्टेंट डिस्कवरीज हुई हैं, खोज हुई है, जो काम चल ही रहा है जिनके ऊपर, विज्ञान कांग्रेस सम्मेलन, मतलब ये सारी वो चीज़ें हैं जो आप करंट अफेयर में देखते हैं। ये करंट अफेयर से रिलेटेड आपको हर एक चीज़ नज़र आता आ जाती है। आप कोई भी किसी भी दिन का अखबार पढ़ो, उस दिन में आपको कुछ ना कुछ चीज़ नज़र आ जाती है। ये वो पोर्शन है जो पोर्शन आपको करंट अफेयर में पढ़ते समय स्पेशल से देखना होता है कि यार हमारे इस टॉपिक में करंट अफेयर से आज कुछ आया तो नहीं है। इसमें पुरानी चीज़ें कम पूछी जाती है, लेकिन इस पुरानी चीज़ों में सिर्फ एक चीज़ ये होती है जो खोज डिस्कवरी वाला है, जो पूछ लिया जाता है पुराना, बाकी सब नए वाले पे ज़्यादा काम किया जाता है इस वाले पोर्शन में। फिर नेशनल, स्टेट और इंटरनेशनल लेवल पर जो भी वैज्ञानिक अनुसंधान विकास कार्यक्रम हुए हैं, मतलब जो भी हमारे यहाँ पर साइंस डेवलपमेंट से रिलेटेड काम हुए हैं वो हम लोग देखते हैं इसमें। और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है हमारा पारिस्थितिकी और पर्यावरण, इकोलॉजी और इन्वायरमेंट वाला सेक्शन, जो पूरा दो टॉपिक से मिलकर के बना होता है। हमारी ज्योग्राफी वाला पोर्शन भी देखते हैं हम इसके अंदर, और स्पेशल से इन्वायरमेंट के कुछ पोर्शन को भी जोड़ करके हम इस टॉपिक के अंदर पढ़ते हैं। ये समझ में तब अच्छा आएगा जब आप ज्योग्राफी पर थोड़ा सा अच्छा सा काम कर लोगे। ज्योग्राफी के छोटे छोटे टर्मोलॉजी, उसमें क्लाइमेटोलॉजी के बारे में अच्छी सी जानकारी ले लोगे, उसमें जियोमॉर्फोलॉजी के बारे में अच्छी सी जानकारी ले लोगे, तो ये बहुत आसान हो जाता है समझना, क्योंकि दोनों चीज़ें उस चीज़ से ही जुड़ करके बनी हुई है, तो इसको उसके साथ जोड़ करके पता जाता है। इसमें चीज़ें वही हैं सब चीज़ भाई, कैसे आ, मिट्टी है, पानी है, हवा है, वो सब का मैनेजमेंट कैसे है, गवर्नमेंट क्या कर रही है, बायोडाइवर्सिटी किस तरीके से है, जोखिम में किस तरीके से पड़ी है, उसके नियम कौन से बना रखे हमने, सब चीज़ वही है। भूमंडलीय जलवायु मतलब इंटरनेशनल लेवल पर, वहीं उसके साथ साथ फिर आती है भौतिक विज्ञान से रिलेटेड, मतलब एक तरीके से ये आपकी टेंथ क्लास की बुक है। टेंथ क्लास की बुक के अंदर जो इम्पोर्टेंट आपको जॉग सॉरी फिजिक्स से रिलेटेड जो चीज़ें आपको नज़र आती हैं वो आपके सिलेबस के अंदर उठा करके रखी है। लेकिन इसमें कुछ चीज़ें नई भी हम लोगों ने जोड़ दी हैं जो टेंथ क्लास के अंदर साइड बुक के हमको साइड बुक में हमको को नज़र आती है, जिसमें जैसे क्लाउड कंप्यूटिंग हुई, पीसी हुआ, कंप्यूटर नेटवर्क्स हुए, आपकी सिक्योरिटीज़ हुई, इंटरनेट हुआ, मल्टीमीडिया हुआ, इन सब से चीज़ें जो आज के हम टाइम में हम लोग देखते हैं, जो करंट के साथ हम लोग जुड़े हुए हैं जिन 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 चीज़ों से हैं। वहीं उसके साथ साथ साइंस वाले पोर्शन के अंदर ही जैसे अम्ल, एसिड वगैरह, एसिड, बेसिक बेसिक तत्वों का उद, उद्गमन, ये सब चीज़ क्या है वही टेंथ क्लास तक के लेवल का सिर्फ साइंस है। लेकिन आपको I Q level चाहिए कौन सा, जो ग्रेजुएशन लोगों के पास होता है, I Q वहाँ तक का, और सिलेबस टेंथ क्लास तक का। इसमें वैसे ज़्यादा इस पर ज़्यादा माथापच्ची अगर हम करेंगे तो ज़्यादा बेकार है, लेकिन प्री प्री की बात कर रहा हूँ जिस पे नहीं आता, लेकिन मेंस में तो एक पूरा सब्जेक्ट भाई भर के डाल रखा है, बिल्कुल साइंटिस्ट चाहिए उन लोगों को। मेंस का टॉपिक मैं आगे बताऊंगा, आज तो सिर्फ प्री प्री के बारे बारे में ही बात करेंगे। इसमें लाइफ साइंस का पोर्शन अलग है, वैज्ञानिक परिभाषाएं, शब्दावलियां जो उत्तराखंड से रिलेटेड, नेशनल और इंटरनेशनल लेवल से रिलेटेड है, अलग अलग। यूनिट सिक्स छोटी सी है और टॉपिक हमारा ख़त्म। इसके अंदर नेशनल, स्टेट और इंटरनेशनल लेवल की जो समसामयिकी की घटनाएं हैं, और यहाँ क्लियर करके बता दिया कि आपको किन किन चीज़ों पर और ध्यान देना है, मतलब करंट अफेयर में भी और वैसे भी, जैसे महाद्वीपों और विश्व के देश, ये ज्योग्राफी में हम लोग देखते हैं, लेकिन ये करंट अफेयर की बात बोल रहा है। देखो भाई उसमें भी करंट अफेयर। विश्व अंतरिक्ष के महत्वपूर्ण घटनाएं, करंट अफेयर की बात की जा रही है। ये विज्ञान वाले पोर्शन में भी हम लोगों ने देखा। विश्व के आश्चर्य, जो हम बोलते हैं ना, आमतौर पर हम बोलते हैं भाई ये तो दुनिया के सात अजूबों में से एक है, वो वो उस टाइप की बात की जा रही है, लेकिन वो सात नहीं है, बहुत सारे हैं। ये तो सिर्फ एक हम लोगों की धारणा बन चुकी है। विश्व के धर्म अलग अलग, भारत के राज्य, विश्व की प्रसिद्ध पुस्तकें, लेख, ये सब करंट अफेयर का इशू है। और ये पूरे की पूरी फाइल मैं आपको Application पर डाल दूंगा, वहाँ से आप इसको नोट देख लेना। वैसे ये हमारी उत्तराखंड गवर्नमेंट की साइट पर भी पड़ा हुआ है, आप वहाँ से उठा करके देख सकते हैं। उसके बाद तो ये इंग्लिश में है पूरा, जो मैंने आपको मल्टी लैंग्वेज में बता दिया ना, वो सब इंग्लिश में ट्रांसलेट करके बताया। तो ये था आपका पूरा प्री का सिलेबस। मेंस का सिलेबस किसी और दिन देखेंगे। जैसे मैंने कहा था वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी, हाँ एक घंटे की हो गई है पूरी, थक भी गए होंगे, शायद दो तीन बार देखी होगी ये वीडियो दो तीन स्टेप में। आपको कुछ चीज़ पूछनी होगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप पूछ लीजिएगा, ठीक है। तो चलते हैं, आज के लिए बहुत हुआ, फिर कभी मिलते हैं, बाय बाय।